चिराग पासवान कोई ऐरा-गैरा आदमी नहीं है, बल्कि वो Ramvilas Paswan का बेटा है। वो Ramvilas Paswan जिनको मौसम वैज्ञानिक कहा जाता था। अब यह चर्चा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि चिराग पासवान ने उन लोगों से बदला लेना शुरू कर दिया जिन्होंने कभी उनकी पार्टी को, उनके पिता की बनाई पार्टी को तोड़ दिया था। चिराग पासवान ने बदला लेना जब शुरू किया तो जो विरोधी हैं वो छटपटाने लगे, उनकी पार्टियों का केंद्रीय संसदीय बोर्ड को भंग कर दिया गया और यह सब कुछ कहा जा रहा है कि चिराग के कारण हुआ। आगे आपको हम सब कुछ बताएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले चिराग पासवान की जब पटना में अपने पार्टी का स्थापना दिवस मनाते हैं तब वहां पर पशुपति पारस गुट की एक महिला सांसद चिराग पासवान के साथ आती हैं। मतलब कि चिराग पासवान ने अपने चाचा की पार्टी को तोड़ने का काम शुरू कर दिया। अब सबसे महत्वपूर्ण बात गौर से सुनिए, जो खबर चल रही है उसके मुताबिक पशुपति पारस का कोई भी सांसद उनके ऊपर विश्वास नहीं कर रहा। सबको पता है कि अगर हम फिर सांसद बनेंगे तो केवल और केवल चिराग पासवान के चेहरे के कारण, और अगर हम सांसद बनेंगे तो सबसे बड़ा हाथ उसमें चिराग पासवान का होगा। और इसीलिए कहा जा रहा है कि उस वक्त पर तो सांसद टूटकर चले गए, लेकिन अब फिर से हर कोई चिराग पासवान के साथ आना चाहता है। पशुपति पारस को छोड़कर कई बड़े-बड़े नेता अब खुलकर कहने लगे हैं कि चिराग पासवान आगे हैं, मजबूत हैं। मतलब कि चिराग पासवान अब कहा जा रहा है कि सबका बदला लेंगे जो उनके साथ किया गया। अब पशुपति पारस को समझिए, पशुपति पारस के सांसद जब चिराग पासवान का समर्थन करेंगे तब क्या होगा? तो पशुपति पारस के सांसद चिराग के साथ जाएंगे तो उनका जो अपना सीट है हाजीपुर, उस पर से भी दावा कमजोर होगा, उस पर से भी वो कमजोर पड़ेंगे, क्योंकि चिराग पासवान के साथ जो पार्टी के सांसद थे वो सारे के सारे सांसद आ जाएंगे। अब वीणा देवी महिला सांसद वो चिराग पासवान के साथ मंच साझा करती हैं। पूर्व में वो कह चुकी हैं कि चिराग पासवान के साथ उनको कोई ऐतराज नहीं है। पार्टी के और दूसरे सांसद चिराग पासवान के साथ मिल चुके हैं। चिराग पासवान को लेकर वह सकारात्मक रूप से बोलते हैं, कहते हैं कि चिराग पासवान में कोई बुराई नहीं, उनको मुख्यमंत्री बनना है, मतलब कि वह भी चिराग पासवान के साथ है। और यही सबसे बड़ी बात है कि अगर सब सांसद चिराग पासवान के साथ आते जाएंगे, चुनाव ज्यों-ज्यों नजदीक आएगा तब इसका सीधे तौर पर प्रभाव पड़ेगा पशुपति पारस पर, और पशुपति पारस का अपनी सीट पर से भी दावा कमजोर होगा, क्योंकि उनके साथ तो अपनी पार्टी के सांसद तक विश्वास करके नहीं रह पा रहे हैं कि उनके भरोसे वो चुनाव जीत पाएंगे। फिलहाल चिराग पासवान के बारे में कहा जा रहा है कि अब चिराग पासवान की बारी आई है, एक एक करके हर सांसद उनके पास आएगा, क्योंकि हर सांसद जानता है कि अगर सांसद फिर से बनना है तो पशुपति पारस के भरोसे नहीं बल्कि चिराग पासवान के भरोसे बन पाएंगे, और अगर चिराग पासवान का विरोध किया तो चुनाव जीतना आसान नहीं। फिलहाल चिराग पासवान अब अपना बदला लेंगे, अपना बदला कैसा लेंगे यह आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन कहा जा रहा है कि अगर चिराग पासवान बदला लेकर चाचा को एनडीए की राजनीति से आउट कर देते हैं, पशुपति पारस का राजनीतिक भविष्य अगर वो सिमटा देते हैं, तब चिराग पासवान की यह पहली जीत होगी। बाकी चिराग पासवान के साथ एक महिला सांसद आ चुकी हैं, बीच-बीच में दूसरे सांसदों से भी उनकी मुलाकात हुई है और वो सांसद चिराग पासवान के बारे में, बारे में सकारात्मक रूप से बोल चुके हैं। तो अब आपकी इस पर क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और जानकारी, जो भी अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।